हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ क्लास टेंथ वालों के लिए कहलाएगा नॉन हिंदी और यह है क्लास एट का हिंदी, ठीक है। तो मेरे बात को आप लोग समझ गए होंगे हम क्या बोलना चाह रहे हैं, यानी ये क्लास एट का हिंदी है, ठीक है। इसमें से जो है हम लोग आज जो है तो ये हम लोग का शायद चौथा यानी कि चौथा चैप्टर है, ठीक है। जो भी चौथा तीसरा हो उससे कोई दिक्कत नहीं है, यानी ये चौथा चैप्टर है जिसमें से हम लोग क्या है यानी कि चैप्टर का नाम है Bal Govin Bhagat, ठीक है। तो इसी को हम लोग इसमें आज क्या करेंगे, कवर करने वाले हैं। इससे रिलेटेड आपके एग्जाम में जो भी उनका ऑब्जेक्टिव आ सकता है इंपॉर्टेंट सब, इससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। आप श्योर होकर के इतना फिक्स रहिए कि इससे बाहर एक भी ऑब्जेक्टिव आपके एग्जाम में नहीं आ सकता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, बातचीत तो बाद में भी कर लेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, कबीर को साहब मानने वाला पात्र है, यानी कबीर दास को जो साहब मानता था तो कौन मानता था, ठीक है। तो आपका पहला ऑप्शन है Balgobin Bhagat, दूसरा ऑप्शन आपका सिरचंद, तीसरा आपका खेमा और चौथा आपका हामिद। तो कबीर दास को साहब कौन मानते थे, Balgobin Bhagat, ठीक है। आपका ए नंबर क्या हो जाएगा, राइट आंसर। अगला क्वेश्चन का दूसरा नंबर, नहीं अगला क्वेश्चन जो हम लोग का दो नंबर है उसका क्वेश्चन देख लीजिए क्या है। थोड़ा सा लाइट प्रॉब्लम होगा तो थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा आप लोग। तो दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या है, Balgobin Bhagat की प्रभातियाँ कार्तिक से शुरू होकर किस महीने तक चलती थी। तो आपका ऑप्शन है चैत, बैसाख, माघ, फागुन। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फागुन तक, यानी कार्तिक से कब तक चलता था, फागुन तक, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग का देख सकते हैं, तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या है, गोदी में पियवा चमक उठे सखियां चिहुक उठे ना गाते थे, कौन गाते थे, ये जो ये जो गीत है कौन गाते थे। तो आपका पहला ऑप्शन है कर्पूरी ठाकुर, ऑप्शन बी है आपका उनकी निराला, तीसरा है आपका कबीर और चौथा है आपका Balgobin Bhagat. तो ये गोदी में पियवा ये जो लाइनिंग है, इनकी लाइन है, जो गीत गाते थे वो कौन गाते थे, Balgobin Bhagat गाते थे, यानी कि आपका जो है डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग का चार नंबर है, अपने बेटे के मरने पर Balgobin Bhagat, यानी कि अब Balgobin Bhagat क्या करने लगे, रोने लगे, बेहोश हो गए, गाने लगे, सर पीटने लगे। तो अपने बेटे के मरने पर Balgobin Bhagat क्या करने, गाने लगे। गाने क्या लग, गाने क्यों लगे, इसका कहने का अर्थ था कि जो आत्मा है, है जो ना, मतलब वो परमात्मा के पास चली गई, बिरहनी अपने प्रेमिका से जा मिली। यानी इसका मतलब यही था कि ये जो ज़िंदगी हम लोग के लिए असल ज़िंदगी नहीं है, मरने के बाद ही हम लोग का ज़िंदगी क्या होता है, सही होता है, ठीक है। थोड़ा सा प्रॉब्लम, ठीक है। हाँ, अब देख सकते हैं हम लोग का पाँचवा नंबर क्वेश्चन क्या है, Balgobin Bhagat के कितने बेटे हैं, एक, दो, तीन या चार। तो Balgobin Bhagat के जो थे वो एक बेटा था, ठीक है, इकलौता था, बोदा सा था, मतलब हल्का थोड़ा लेला टाइप का, मतलब कम बोलता था, ठीक है। तो देख सकते हैं हम लोग का पाँच नंबर हो गया। छठा नंबर क्वेश्चन क्या है, अरे यार ये तो तो आगे आप लोगों का छठा नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, आपके स्क्रीन पर आ गया है ना। अगर देखने में कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है हम लोगों का, Balgobin Bhagat का बेटा मतलब था, कैसा था? तो पहला ऑप्शन है बुद्धिमान, दूसरा ऑप्शन है आपका सुस्त, तीसरा आपका मोटा और चौथा आपका जो है दुबला पतला सा। तो इसका जो बेटा था ना सुस्त था, बोले ना थोड़ा बोदा टाइप का, मतलब लेना, मतलब उतना किसी से मतलब नहीं रखते थे, ना ज़्यादा किसी से बोलना, ठीक है। तो सतवां नंबर आपका जो क्वेश्चन है क्या है, Balgobin Bhagat की संगीत साधना का उत्कर्ष देखा गया, यानी कब देखा गया? पहला ऑप्शन है बेटे की मृत्यु के दिन, बेटे के परदेश जाने पर, बेटे के जन्मदिन, बेटे की शादी के दिन। तो जब उसका संगीत साधना तब देखा गया कि जब उसका बेटा का मृत्यु हो गया था, ठीक है, उसी दिन इसको लोग देखे, लोगों को तो ऐसा लगा कि यह पागल हो गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग का देख सकते हैं क्या है, आठ नंबर क्वेश्चन क्या है, आप थोड़ा छोटा छोटा क्वेश्चन आएगा। Balgobin Bhagat की पुतोहू थी कर्कशा, रोगग्रस्त, सुशील, झगड़ालू। तो Balgobin Bhagat की जो पुतोहू थी वह सुशील थी, ठीक है, मतलब बहुत अच्छी थी। अगला क्वेश्चन हम लोग का नौ नंबर है, Balgobin Bhagat हर वर्ष कहाँ जाते थे? तीर्थ स्थान, गंगा स्नान करने, घूमने, इनमें से कोई नहीं। तो वो जो था हर वर्ष जाते थे तीर्थ यात्रा पर जाते थे। कहाँ जाते थे? तीर्थ यात्रा पे, ठीक है। देखिए इसमें आपका जो मतलब सॉरी एक मिनट, देखिए यहाँ भी आपका राइट आंसर है, आपका ये भी सही हो जाएगा, ठीक। गंगा स्नान करने, या गंगा स्नान करने तो सुबह सुबह भी जाते थे और गंगा स्नान भी मतलब इसका राइट आंसर ये भी हो जाएगा, ठीक है, ये भी सही है। तीर्थ मतलब कि वहीं जाते थे, मतलब कि बी नंबर ही सही है, इसका पहला ऑप्शन और पहला ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। तो दस नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं। दस नंबर क्वेश्चन बताने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपने बारे में बता दूं, इस चैनल पे जो है ना आपको एट क्लास से लेकर टेंथ क्लास तक का फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब कोई भी पैसा नहीं लिया जाएगा, एक भी पैसा नहीं, ठीक है। बस आप लोग को करना क्या है, वीडियो को फुल वॉच करना है, वीडियो को <laughs> लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ में अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। इस चैनल पर जो है आपको ऑब्जेक्टिव के साथ साथ सभी सब सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट सब होते हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है, वो उन सभी का जो है आपको पूरा संग्रह करके मतलब कलेक्ट एक जगह करके आपको उसका नोट्स दिया जाएगा। आप हमारे Telegram channel Genius Classes4u से जाके जुड़ सकते हैं, वहाँ पर आपको जो है ना जो नोट्स होता है उसको फोटो मिल जाएगा या पीडीएफ मिल जाएगा वहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आपको उसका विश्लेषण करके बताया जाएगा, यानी पूरी बारीकी से। तो उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छा लग रहा होगा आपको वीडियो। तो वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। यहाँ आपको हर एक विषय का जो है ना ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आपको वीडियो मिलेगा। तो चलिए हम लोग दस नंबर क्वेश्चन को करते हैं ताकि आपका वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। Balgobin Bhagat की उम्र क्या थी? जो Balgobin Bhagat का उम्र था वो कितना था? पहला आपका पचास के ऊपर, दूसरा है साठ के ऊपर, तीस, तीसरा है सत्तर से ऊपर और चौथा है आपका अस्सी से ऊपर। तो Balgobin Bhagat का जो उम्र था ना वो साठ से ऊपर का ही था, ठीक है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन हम लोग का देखते हैं क्या है, Balgobin bhagat क्या थे? पहला आपका साधु, दूसरा है गृहस्थ, तीसरा है भगत, और तीसरा था आपका क्या हो जाएगा, चौथा जो ऑप्शन है आपका क्या है, कलाकार। तो इसके अनुसार हम लोग देखेंगे तो Balgobin Bhagat जो थे ना, देखिए ऐसा नहीं कीजिएगा कि भगत देख के भगत में मार दीजिएगा, ऐसा भी नहीं है। इसका रहन सहन पूरा साधु के तरह था, लेकिन ये साधु भी नहीं था, ये क्या था, एक गृहस्थ था, मतलब खेती करने वाला था, ठीक है। अगला आपका जो बारह नंबर क्वेश्चन है, Balgobin Bhagat किनके गीतों को गाते थे? यानी Balgobin Bhagat जो गीत गाते थे किनके गीतों को? तो पहला आपका कबीर अर्थात साहब, बारह नंबर का भी जो अगला ऑप्शन है तुलसी, यानी तुलसीदास का, सी है आपका राम नाम, और चौथा आपका इनमें से कोई नहीं। तो Balgobin Bhagat जो गाता था किसके गीत का? कबीरदास, यानी इसी को और इसको क्या मानते थे? साहब मानते थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग का देख सकते हैं, तेरह नंबर क्वेश्चन क्या है, Balgobin Bhagat ने अपने बेटे को आग किससे दिलाई? जब इसका बेटा का मृत्यु हो गया तो उसमें आग दिलाया जाता है, तो उसमें किससे आग दिलाया? पोते से, पोती से, पुतहू से, इनमें से कोई नहीं। देखिए पोता पोती तो था नहीं, पुतहू से इसको आग दिलाया था। किससे आग दिलाया था? पुतहू से, यानी सी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग का देख सकते हैं, चौदह नंबर है, Balgobin Bhagat किस विधा की रचना है? कहने का मतलब हो गया कि Balgobin Bhagat जो मतलब कि है, जो लिखा गया है वो कहानी है, कविता है या फिर और कुछ है। तो आपका कहानी, नाटक, रेखाचित्र, जीवनी, तो यह जो है ना Balgobin Bhagat वो इनकी यह एक रेखाचित्र है, यानी आपका चौदह का सी नंबर आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं हम लोग का पंद्रह नंबर है, Balgobin Bhagat की प्रभातियाँ कब शुरू होती थी? यानी कब से स्टार्ट होता था? देखिए पीछे अभी आपको बताए थे ना, कार्तिक से फागुन तक चलता था, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कार्तिक माह से स्टार्ट होता था, ठीक है। तो आपको आगे ऑप्शन पढ़ने का जरूरत भी नहीं पड़ता होगा। अगला क्वेश्चन हम लोग का क्या हो जाएगा, सोलह नंबर, ठीक है, सोलह नंबर, ठीक है। सोलह नंबर क्वेश्चन क्या है, गर्मियों में Balgobin Bhagat की संज्ञा उमस भरी, यानी सांझ के बारे में पता है, संज्ञा लिखा गया थोड़ा सा, शाम जो है उमस भरी शाम को भी डैश कर देती थी, निर्मल, स्वच्छ, शीतल और बोझिल। कहने का मतलब शाम जो उमस भरी यानी गर्मी का मौसम भी होता था ना, इसे जब जब ये गाना शुरू करते थे तो उसको शीतल कर देते थे, ठीक है, यानी आपका सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग को देख सकते हैं, सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या है, जो कुछ खेत में पैदा होता सिर पर लाद कर पहले Balgobin Bhagat कहाँ ले जाते थे? जमींदार के दरबार में, कबीर के दरबार में, साहब के दरबार में, अपने घर में। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सी नंबर, यानी साहब के दरबार में। और साहब किसको मानते थे? कबीर दास। तो यह दोनों आंसर आपका सही है, इसमें कोई भी कंफ्यूजन मत कीजिएगा, ठीक है। पहले उसको साहब के दरबार में लेके जाते थे, ठीक है, तो वहाँ से जो मिला उसको लेकर के चले आते थे। तो आपका क्या आंसर आ जाएगा, साहब के दरबार में। अगला क्वेश्चन हम लोग का देख सकते हैं क्या अठारह नंबर क्वेश्चन है, ठीक है।
अठारह नंबर क्या है क्वेश्चन हम लोगों का, Balgobin Bhagat रेखा चित्र के रचनाकार कौन है, मतलब है। तो यह जो Balgobin Bhagat जो कहानी का नाम रखा गया यह एक रेखा चित्र है और उसका लेखक कौन है, ठीक है। तो आपका जो ऑप्शन है पहला प्रेमचंद, दूसरा है आपका हरिऔध, और आपका सी है वेडा बनारसी, और चौथा है आपका रामवृक्ष बैनीपुरी, ठीक है। तो क्या था इसका आंसर, क्वेश्चन क्या था, Balgobin Bhagat जो कहानी की रेखा चित्र इसका लेखक कौन है, तो आपका चौथा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा रामवृक्ष बैनीपुरी, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग का है, जाड़े में Balgobin Bhagat किस रंग की कमली ऊपर से ओढ़े रहते थे? तो यहाँ पर जो मतलब जाड़े के दिनों में ठंडी के मौसम में Balgobin Bhagat जो थे आ, क्या बोलता है मतलब कि होता है ना कम्बल ओढ़ता है, तो वो किस रंग का होता था? तो आपका पहला है आपका सफ़ेद, दूसरा है आपका लाल, तीसरा है आपका नारंगी और चौथा है आपका काली। तो गर्मी की ठंड जाड़े के दिनों में जो कम्बल ओढ़ते थे वो काले रंग का ओढ़ते थे, ठीक है। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आपको इसी तरह के नॉलेजेबल नॉलेजेबल वीडियो जो आपको मिलता रहेगा हमेशा इस चैनल पर। तो चलिए आपसे मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, thanks for watching my video.